नमस्कार दोस्तों, देखिए मैं आपको जो बताने जा रहा हूं वो आपको YouTube पे कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगा। आपको कोई भी एग्जैक्टली नहीं बता देगा कि 15 मिनट में BankNifty गिरने वाला है या फिर 15 मिनट में BankNifty उठने वाला है, 7 मिनट में ऐसा होने वाला है। लेकिन हम आपको क्लियरिटी के साथ भी चार्ट बता रहे हैं। नौ बज के छप्पन मिनट पे देखिएगा, आराम से चेकआउट करिएगा। क्या बोला गया, 15 मिनट में डाउन ट्रेंड आएगा, 60 पॉइंट से ज़्यादा का डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे तो जस्ट देखिएगा, जस्ट 9 मिनट में, ये देखिए 9 मिनट हुए हैं, चेकआउट आप कर सकते हैं। और आप देखेंगे कैंडल्स, देखिए कैंडल, ये देखिए कैंडल। तो ये सब चीज़ें मिस नहीं करना चाहते, रियल में प्रॉफिट करना चाहते हैं ऑप्शन ट्रेडिंग के थ्रू, तो कल मिस मत करिएगा हमारा एक भी चार्ट। आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। और बहुत बड़ा अपडेट अब देखिएगा, कल पोल्स आ जाएंगे और कल से सिनेरियो चेंज होने लगेगा और इसका असर आज से ही देखने को मिलने लगा है। जो असर है वो आज से ही देखने को मिलने लगा है। तो एक एक पॉइंट पे फोकस करिएगा। पहले तो मैं आपको एक बार फिर से हाईलाइट करा देता हूं कि कल पीएमआई का डेटा आया था, which is not really good, क्योंकि आपको पता है कि अगर इस तरीके से ग्रोथ होगी पीएमआई में, मैन्युफैक्चरिंग में, तो आपको पता है इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा इशू बनेगा आरबीआई के लिए। और आरबीआई को देखिएगा जो वर्डिंग है, जो स्टेटमेंट है, वो हार्श करने पड़ेंगे। क्या करने पड़ेंगे? वर्डिंग और स्टेटमेंट को हार्श करना पड़ेगा। तो वो मैंने आपको पॉइंट ऑफ व्यू बताया था। और अब जो डेटा आ रहा है वो देखिएगा, एसएनपी ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग का पीएमआई का डेटा आएगा। और आपको पता है जैसे ही डेटा आएगा तो अमेरिका के बाजार तुरंत उस पर रिएक्ट करेंगे, तुरंत आपको रिएक्शन देखने को मिलेगा, जिसका असर आपको कल देखने को मिलेगा, जिसका असर आपको कल देखने को मिलेगा। और आज रात में टेलीग्राम पे मैं अपडेट भी करूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, मिस मत करिएगा। अदरवाइज आप देखिएगा बीटीएसटी या होल्डिंग करके बैठे हो तो अचानक से आपको शॉक भी मिल सकता है। सेकेंड चीज, फेड की मीटिंग है कब? देखिए फेड के मिनट्स का आउटकम कब आना है, थर्सडे को। तो कल इसके एग्जिट पोल के देखिएगा एक पोलिंग, एक सर्वे आने लगेगा। वो हो सकता है लाइव मार्केट में ही सर्वे आ जाए। तो जब वो सर्वे आता है तो एक्सपेक्टेशन की जाती है कि फेड क्या बोल सकता है, वो किस पर्टिकुलर चीज के बारे में ज्यादा बोलेगा, या फिर वो देखिएगा क्या चीजें न्यूट्रल रखेगा। तो वो जैसे ही पोलिंग आती है तो उस पर भी डाउ फ्यूचर्स रिएक्ट कर देंगे। तो कल लाइव मार्केट में बहुत बड़ी हलचल होने वाली है। अगर आपको लगता है कि ऐसा नहीं होने वाला तो अभी मैं आपको इंडिकेशन भी दूंगा, मैं फैक्टर भी बताऊंगा, क्योंकि विदाउट फैक्ट मैं बात नहीं करता। सेकंड थिंग क्या है कि डेटा इतना आना है, डेटा इतना आना है कि आपको ये पता ही नहीं चलेगा कि डेटा कहां से आया और मार्केट क्यों गिरा या फिर क्यों उठा।
ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर है। तो आप देख सकते हैं कि सबकी निगाहें केवल एक चीज पे हैं, वो क्या है, फेड मिनट्स इन फोकस। तो आपको पता है टेक्निकली आज डाउ फ्यूचर्स ने काफी अच्छा रिएक्शन दिया, एक काफी अच्छा देखिएगा रिबाउंड दिखाया है, बट स्टिल बी कॉशियस, क्योंकि ये कभी भी देखेगा, कभी भी टर्न अराउंड ले लेगा। क्योंकि फेड अच्छा बोलेगा इसके चांसेस 10% से भी कम है, 10% से भी कम है। और अब तो और भी ज़्यादा फोकस रखिए। पहले तो रियूटर्स पे देखिएगा अपडेट आई है, यहाँ पे पूरा आर्टिकल पढ़ सकते हैं। और अगर आप देखेंगे गोल्ड काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, तो आपको मैं बता देता हूँ मार्केट्स होती हैं equity market, bond market, gold market, crypto market. अब आप देखिएगा अगर बॉन्ड मार्केट बढ़ रहा है तो भी पैसा स्विच होता है, फिर अगर देखिएगा आप मेटल में पैसा बढ़ रहा है तो भी स्विच होता है। इक्विटी मार्केट तुरंत देखिएगा लोग स्विच कर देते हैं अगर कहीं गोल्ड में पैसा बन रहा होता है या फिर बॉन्ड में पैसा बन रहा होता है। तो गोल्ड अगर इस तरीके के पीक बना रहा है तो it's not at all good at this time for the equity market. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे कि गोल्ड में तेजी आगे भी बनी रह सकती है, इसके भी बहुत सारे सर्वे और रिपोर्ट आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो अगर कहीं पे भी फेड क्या कर लेता है, कुछ भी देखिएगा आ, अच्छा नहीं बोलता या फिर कुछ ऐसा बोल देता है जो डिस्टर्बिंग एलिमेंट होता है, जो डिस्टर्बिंग एलिमेंट होगा तो उस पर डाउ फ्यूचर्स रिएक्ट कर देंगे, उस पर डाउ जोन्स क्या कर देगा, रिएक्शन दे देगा। तो ये हफ्ता बहुत ही अनसर्टेन होने वाला है। तो मेरी एक बहुत ही देखिएगा इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है आप सबसे कि अगर आप बिगिनर हैं तो नेक देखिएगा बिल्कुल पोजीशन लेके ना बैठ जाइएगा कि आज गिर गया है तो मैं देखिएगा सी बाय कर लेता हूँ, आ, कल उठ गया है तो आज पी बाय करके बैठता हूँ। नथिंग, मतलब you will get, कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, कुछ भी, और आपका फ्रस्ट्रेशन होगा वो अलग होगा। इससे बेटर है कि आप स्कैल्पिंग कर लो इंट्राडे में, वो ज़्यादा बेटर है ताकि आप ज़्यादा परेशान नहीं होगे और स्टॉप लॉस के बिना वर्क ना करो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी, इसके सर्वे आएंगे। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि यहाँ पे we are seeing a slight bid for gold but within liquidity very low this time of the year, it appears to be technical buying as oppose to fundamentally driven. तो आप समझ सकते हैं कि अगर जरा सा भी स्विच होते हैं लोग गोल्ड की तरफ तो भी इन्वेस्टर काफी कॉशियस हो जाएगा। सेकेंड चीज अगर आप देखेंगे तो इसका इंपैक्ट आपको देखना है तब जब देखिएगा आगे के साइज कितने हो रहे हैं, 50 के साथ ही तो नहीं जा रहे हैं फेड मिनट में, या फिर 35 आ रहे हैं, 25 आ रहे हैं। तो ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्या इसका भी इंडिकेशन फेड देंगे सर्वे में या कि नहीं देंगे, या फिर एग्जैक्टली देंगे कि नहीं देंगे, तो उसका रिएक्शन। फिर आगे अगर आप देखेंगे तो रिएक्शन ये देखिए, शांत चुपचाप देखिएगा बैठा हुआ डॉलर इंडेक्स एक्टिव हो चुका है और ये काफी अच्छी तरीके से एक्टिव हुआ है एक डॉलर के आसपास। तो आप समझ सकते हैं ये एक्टिविटी तब होती है जब फेड की तरफ से कोई आउटकम आने होता है, और ये अगर अप ट्रेंड 105 की तरफ जाता है तो वो मार्केट के लिए अच्छा नहीं होगा।
तो आपको देखिएगा डॉलर इंडेक्स ने इंडिकेशन दिया है, फर्स्ट सिग्नल मैंने दिखाया, अगर ये 105 की तरफ बढ़ता है तो it's not really good for the market tomorrow. और दूसरी चीज़ अगर आप देखेंगे तो हमारा तुरंत देखिएगा अगर डॉलर इंडेक्स ने 105 का लेवल दिखाया तो तुरंत हम 83 से ज़्यादा का बड़ा लो बना लेंगे, यानी कि 83 से ज़्यादा का बड़ा लो बना देंगे, क्योंकि देखिएगा यहाँ पे हम ओपन हुए थे और वहाँ से देखिएगा डेप्रिशिएट हुए। तो ये दोनों चीज़ें हमारी करेंसी के लिए भी अच्छा नहीं है और अमेरिका के मार्केट के लिए भी अच्छा नहीं है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.